नमस्ते, मैं हूँ Sandhya Sisodiya और आपका स्वागत है आज के वीडियो में। इससे पहले मैंने आपके लिए परीक्षा उपयोगी वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की सीरीज बनाई थी। उम्मीद है आपको उसका लाभ जरूर मिला होगा। अब मैं आपके सामने एक और नई सीरीज लेकर आई हूँ और इस सीरीज का उद्देश्य है चित्रों को आसान तरीके से बनाना सीखना। और कक्षा दसवीं के महत्वपूर्ण चित्रों को आसान तरीके से बनाने की श्रृंखला में आपका स्वागत है। और आज हम मानव मादा का जनन तंत्र बनाने का अभ्यास करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। शुरुआत आपको करनी है वी शेप से। आपको वी शेप बनाना आता है, बस उसी को बनाना है आपको, लेकिन थोड़ी सी लहराती हुई लाइन के साथ बनाइए और कोशिश करें थोड़ा बड़ा बनाने की। इस तरह वी शेप बनाकर तैयार कर लें। अब आपको इसे डबल कर देना है इस तरह। अब आप इसे ऊपर से बंद कर दीजिए ऐसे। अब आपको क्या करना है, एक लाइन और बनानी है, लेकिन लहराते हुए नहीं, सीधे हाथों से, सधे हुए हाथों से इस तरह बनाइए। एक लाइन बाहर की तरफ यहाँ पे भी बनाइए और यहाँ भी, लेकिन आपको लाइंस को जोड़ना नहीं है। इस तरह बनाने के बाद यहाँ से हम एक नलिका बनाएंगे, लेकिन उसको ऐसे पहाड़ की तरह या त्रिभुजाकार शेप में बनाइए, ऐसे, इस तरह से। यहाँ भी इसी तरह बनाइए, ऐसे। अब हमें यहाँ रखकर दो छोटी लाइन बनानी है और एक अंडाकार शेप बनाना है। इधर भी आप ऐसा ही एक शेप बना के तैयार कर लेंगे। और अब क्या करना है, यहाँ से इस हिस्से को थोड़ा सा चौड़ा करके और ऐसे होल्ड करने के लिए कीप लाइक स्ट्रक्चर बना दीजिए, या आप इसे हैंड की तरह बना सकते हैं।
इस तरह का शेप बनाकर तैयार कर लें। अब ये जो बाहरी लाइन है इसे बढ़ा दें थोड़ा नीचे की तरफ। और अब ये जो सेंटर वाली लाइन है उसको थोड़ा ऊपर की तरफ घुमाएं और फिर इस तरह नीचे की तरफ लेकर जाना है। इसे भी इस तरह ऊपर की तरफ घुमाना है और नीचे की तरफ लेकर जाना है। और अब आपका चित्र तैयार है। इस तरह से जोड़ दीजिए, ये लाइंस हैं गर्भाशय की। तो आपका चित्र तैयार है, बस नामकरण करना है। तो आइए शुरू करते हैं कि नामकरण कैसे करना है, आपको बताते हैं। सबसे पहले ये जो आपका शेप दिख रहा है पहला, इसे कहा जाता है अंडवाहिनी या डिंबवाहिनी। ये दूसरा वाला शेप आप जो देख रहे हैं ये है अंडाशय। ये सेंटर में जो आपको खाली एरिया दिख रहा है बड़ा सा, वो है गर्भाशय। और ये सारी जो लाइंस आप देख रहे हैं ये गर्भाशय की दीवारें हैं। ये हिस्सा कहलाता है ग्रीवा। और ये अंतिम भाग है। अब हम नीचे लिखेंगे कि हमने किस चीज़ का चित्र बनाया है। तो ये चित्र है आपका मानव मादा जनन तंत्र का। और जरूर लिखें नीचे, नामांकन करना आवश्यक है, इसके भी मार्क्स होते हैं। अगर आपने पूरा चित्र बना दिया और नाम नहीं लिखे तो आपको मार्क्स आधे ही मिलने वाले हैं। तो हमेशा ध्यान रखें, आप एक साफ सुथरा और नामांकित चित्र बनाएं, स्केल से लाइन खींचें और पेंसिल से चित्र बनाएं, एक सुंदर चित्र बनाएं। एक दो बार आप अभ्यास करेंगे तो ये चित्र आपसे आसानी से बन जाएगा। ये बहुत आसान चित्र है। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।
Thank you.